एक राजा ने तीन मंत्रियों को बुलाया तीन मंत्रियों को बुला कर कहा जाओ ये जोला लो दस-दस किलो का जोला दिया और जोला दे करके बगीचे में भेज दिया राजा ने जिस बगीचे में बढ़िया ताजे-ताजे फल लगे हुए थे सुन्दर सुन्दर फल मौसमी फल लगे हुए छे सब प्रकार के फल छे बगीचे में भेज कर कहा जाओ राजा ने मंत्रियों से कहा ये पूरा जोला अपने ताजे ताजे फलों से भर करके लाओ और केवल पाँच घंटे का समय दिया गया पाँच घंटे का समय दिया गया चलो पाँच घंटे नहीं मैं आपको समझाने आपको समझ में आएगा सौ मिनट लेता हूँ मैं समझाने के लिए सौ मिनट जाओ बगीचे में सौ मिनट में आपको दस के लोग का जोला ताजे ताजे फलों से भर के लाना जाओ तीनों मंत्री फास्ट गए एक मंत्री सोचा के कोई वात नहीं ताजे ताजे फटा पर तोड़ लूँगा थोड़ा विश्राम कर लूँ अभी तो बहुत समय है ठीक है? बहुत समय है लगवक पौने दो घंटे हैं क्यों जी? आराम कर लो एक आदमी एक मंत्री जाके थोड़ा ठंडी ठंडी हवा लेट गया और जब लेटा उसकी नीन आ गई दूसरा मंत्री गया तो वहाँ पर जो बगीचे का चौकीदार था उससे वो पंचायत करने लगा जैसे आप लोग कठा में आके भी पंचायत करने लग जाते हैं ऐसी वो पंचायत करने लगा पंचायत कर रहा है दूसरा सो रहा है तीसरा समझदार उसने समय वेष्ट नी किया समय वरवाद ने तुरंत पेड़ पर चढ़ा ताजे ताजे फल तूड़ा और फल तूड़ करके बैग पैक हो गया जूला और जूला पैक करके जाने लगा तो देखा उसका सखा मित्र सोरा अरे जाग जगाया तब तक केवल 10-15 मिनट बचे थी उसने अब ताजे फल तो तोड़नी पाया उसके पास तो केवल 5-7 मिनट ही बचे जल्दी जा अच्छा समय हो गया आदमी पंचायज करने में न 2-2 घंटे लगाता जैसे आप लोग जो एक बार खड़े हुए पंचायज करने में कब 2 घंटे हो गए पता ना चला कई लोग तो दिन भर प्रपंच करते दिन भर पंचायज उसकी चुगली उसकी बुराई उसका ये क्या मिलता है आप लोगों को कौन सा धन्ना से ठो जाते हो चुगली करके दूसरा कैसा है हमें क्या करना हम कैसे हैं ये देखना चाहिए वो गया तो वो तो अब उसे ना ताजे मिले ना बासे मिले अब तो वो माटी पत्थर मिट्टी भरके जोला में ले गया तीनों पहुँचे राजा के सामने हाजर है राजा ने चौथे मंत्री को बिलाया यहाँ हो इन तीनों को अलग अलग जेल में बंद कर दो और खाने को वही देना जोने के जूले में उन्होंने भरा तीनों को अलग-अलग जेल में बंद किया राजा ने अब जिसने ताजे-ताजे फल भरे थे उसे तो कोई दिक्कत ना वई आराम से दो सवेरे खाई दो सामके खाई मस्त दूसरा जो सो रहा था जो सोवत है वो खोवत है जो जागत है वो इसलिए जादा ना सोया करो सवेरा हो गया चार बज गए पाँच बज गए जागो सवेरे का सूर्य देखो सवेरे भगवान सूर्य को नमस्कार करो जागो उठ जाग मुसाफिर भूर भई अवरेन कहां तू सो बत भगवान का चिंटन करो शान्ति सो रहा था, सड़े फल भर लिया, अब सड़े फल घाया, तो बीमार पड़ गया अब बीमार पड़ा चिला रहा, मुझे यहां दर्द हो रहा, पेट में दर्द है, यहां दर्द है, अब बता उसके दर्द का जिम्मेदार कौन है, जोर से, जोर से, कौन, वो स्वयम, और तीसरे की हालत सबसे ज़्यादा डाउन थी, पंचाई थी, और कर ले पंचाई, वो, फल नहीं भर पाया, माटी पत्थर, उसको लगा राजा टाइम पास करने के लिए भेजे, अब माटी खा, पत्थर खा, और कर ले पंचाई, इसलिए मेरी माँ पंचाई भिलकुल ना किया कर, अब बताईए, वो भूखा मरने लगा, उसकी मृत्यू का जिम्मेदार कौन, मूखा मर गया, और ये जो ताजे ताजे फल तोड़ा था, अब ये मस्त खाया पिया पड़ा है आनन्द से, मस्त है, इसकी खुसी का जिम्मेदार कौन है, इसके सुख का जिम्मेदार कौन है, सुख का जिम्मेदार भी वो स्वयम है, और दुख का जिम्मेदार भी वो फल हमें ये संसार एक बगीचा है एक राजा ने मंत्री को बाजार बगीचा भेजा एक राजा है भगवान मंत्री है हम सब हमें एक जोला दिया भगवान ने और कितने मिनट का समय दिया सौ साल की उमर देकर भगवान ने आपको संसार के बगीचे में भेजा है जाओ अच्छे अच्छे कर्मों के फल समेट समेट करके लाओ लेकिन यहां आकर हम अच्छे अच्छे कर्म ना करके कभी प्रपंच करते हैं, कभी सौने में समय बरबाद करते हैं, कभी शराब पीने में समय लगाते हैं, कभी उल्टे कामों में समय लगाते हैं अरे भाई समझधार वो नहीं है जो प्रपंच कर रहा समझधार वो नहीं है जो दिन भर सो रहा समझधार वो है जो अपने कल्यान करने में लगा हुआ है अच्छे काम करने में लगा हुआ है मेहनत करने में लगा हुआ परोपकार करने में लगा हुआ क्योंकि यहां सदा कोई न रहेगा सदा न रहा है सदा न रहेगा जमाना किसी का